फिलिस्तीन इजराइल संघर्ष युद्ध के बीच यूएई विदेश मंत्रालय का आया बयान, सोशल मीडिया पर छिड़ी बहस। इजराइल और हमास के बीच जारी जंग में अब तक 1100 से ज़्यादा लोग जान गंवा चुके हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इजराइल की सेना ने आंकड़े जारी कर बताया कि हमास उनके देश पर अब तक तीन हज़ार दो सौ चौरासी रॉकेट दाग चुका है। इन हमलों में 700 से ज़्यादा इजरायलियों की मौत और करीब 2000 घायल हुए हैं। वहीं जवाबी हमले में गाजा पट्टी पर 413 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं, लगभग 2300 घायल हैं। इस बीच खबर आ रही है कि यूएई ने इजराइल के सपोर्ट में अपना पक्ष रखा है। फिलिस्तीन इजराइल संघर्ष युद्ध के बीच कई मुस्लिम देशों ने इस तनाव के लिए इजराइल को जिम्मेदार बताया है। तो वहीं यूएई विदेश मंत्रालय का ये बयान लोगों के लिए काफ़ी हैरान करने वाला साबित हो रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुस्लिम देश यूएई के विदेश मंत्रालय ने इसराइल और हमास के बीच जारी जंग को लेकर कहा, हमास का इसराइल पर हमला बहुत ज़्यादा भड़काने वाला है, उन्होंने लोगों को घर के अंदर घुसकर मारा। मुस्लिम देश यूएई के इस बयान के बाद सोशल मीडिया पर यूज़र्स भी दो धड़ों में बढ़ गए हैं। आइए आपको दिखाते हैं जनता का इस पर क्या कहना है। एक यूज़र ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, गोदी मीडिया मणिपुर में जाकर भी देख लो, इसराइल हमास को जाने दो। एक अन्य यूज़र ने लिखा, मुसलमानों को संयुक्त अरब अमीरात से सीखना चाहिए क्योंकि ये कभी भी धर्म के बारे में नहीं रहा है। ये हमेशा ये निर्धारित करने के बारे में रहा है कि कौन गलत है और कौन सही है। एक ने लिखा, जिस पवित्र देश से हमारे प्यारे नबी मोहम्मद साहब ने इस्लाम की शुरुआत की थी, बहुत दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है, चंद सिक्कों के लिए उस देश ने अपने ईमान का सौदा कर दिया। सऊदी अरब के लोग जो शासन कर रहे हैं वो आज के फिरौन है, दुनिया के मुसलमान याद रखें। अशोक शेखावत नाम के एक यूज़र ने लिखा, भारत का इसराइल को समर्थन देना एक प्रकार से खाड़ी देशों से पंगा लेना है। भारत को सोच समझकर इस मामले में पहल करनी चाहिए। ये खाड़ी देशों से भारत के तेल आयात पर असर डाल सकता है। एक यूज़र ने यूएई विदेश मंत्रालय के इस बयान पर कहा, अधिकतर मुस्लिम देशों में मुस्लिम हुक्मरान नहीं रहे, वो सब यहूदी बन चुके हैं। यही वजह है कि मुसलमान पर इतना जुल्म हो रहा है, फिर भी सब खामोश बैठे हुए हैं। ये जंग है और जंग में हर तरह का नुकसान होता है। कौरवों ने तो युद्ध नीति के खिलाफ जाकर अभिमन्यु को घेर कर मारा था, फिर बदले में पांडवों ने भी कर्ण को छल से मारा। इजराइल और हमास के बीच जारी जंग को लेकर यूएई विदेश मंत्रालय के इस बयान को आप कैसे देखते हैं? कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि देश विदेश से जुड़ी हर बड़ी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँच सके।